Hello and welcome to your channel AsTheyLikeIt. Indian history की सीरीज़ में आज हम देखेंगे Arab Invasion in India. Arabs ने india में एट्थ सेंचुरी में अपना इन्वेजन स्टार्ट किया क्योंकि ये उमायद कैलिफ की एक्सपेंशन पॉलिसी का पार्ट था। सन 712 में उमायद कैलिफ का जनरल मोहम्मद बिन कासिम ने india में इन्वेड किया था from the north west region. आइए ब्रीफ में जानते हैं मोहम्मद बिन कासिम के बारे में। मोहम्मद बिन कासिम एक अरब मिलिट्री कमांडर था और इसी ने ही उमायद कैलिफ की डायरेक्शंस पर india पर इन्वेड किया था। इनफैक्ट मोहम्मद बिन कासिम का इन्वेजन ही कॉन्क्वेस्ट ऑफ सिंध का रीज़न बना था। मोहम्मद बिन कासिम ने ही सिंधी ब्राह्मण डायनेस्टी के रूलर राजा दाहिर को हराकर सिंध को अरब में एनेक्स कर दिया था। इनफैक्ट मोहम्मद बिन कासिम फर्स्ट मुस्लिम था जिसने सक्सेसफुली कैप्चर किया था हिंदू लैंड और इसी ने इस्टेब्लिश किया था मुस्लिम रूल इन india. आइए अब जानते हैं बैटल ऑफ रेवार के बारे में। बैटल ऑफ रेवार हुई थी between Muhammad bin Qasim and Dahir, जो कि सिंध के किंग थे। सिंध में इस समय ब्राह्मण डायनेस्टी रूल करती थी और दाहिर लास्ट हिंदू किंग थे सिंध प्रोविंस के। बैटल ऑफ रेवार में मोहम्मद बिन कासिम दाहिर से जीत गया था और सिंध और मुल्तान दोनों उसने एनेक्स कर लिए थे। मुल्तान को मोहम्मद बिन कासिम ने सिटी ऑफ गोल्ड का नाम दिया था। आइए अब जानते हैं मोहम्मद बिन कासिम का एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम। जीत के बाद मोहम्मद बिन कासिम ने एक एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम स्टैब्लिश करने की कोशिश की ताकि एक स्टेबल मुस्लिम स्टेट स्टैब्लिश किया जा सके, स्पेशली उस लैंड पर जो कि नॉन मुस्लिम्स द्वारा इनहेबिटेड था। और इसीलिए मोहम्मद बिन कासिम ने एक कंसीलिएटरी पॉलिसी फॉलो की, जहां नेटिव्स को कहा गया कि वो मुस्लिम रूल को एक्सेप्ट कर लें और इन एक्सचेंज उनके रिलीजियस प्रैक्टिसेस में इंटरफेयर नहीं किया जाएगा। साथ ही नॉन मुस्लिम्स को वादा किया गया कि उनको फॉरेन अटैक्स और एनिमीज से भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। मोहम्मद बिन कासिम ने इस्लामिक शरिया लॉ पूरे रीजन में इम्पोज किया, लेकिन हिंदूज़ को अलाउड था कि वो अपने लॉज के हिसाब से ही अपने डिस्प्यूट्स को सेटल करें। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध और मुल्तान को इक्ताज में डिवाइड कर दिया और हर इक्ता का रूल एक अरब मिलिट्री ऑफिसर को दिया गया। हालांकि डिस्ट्रिक्ट सब डिवीजन को हिंदू ऑफिसर्स ही एडमिनिस्टर करते थे। इस समय नॉन मुस्लिम्स पर जजिया टैक्स भी लगाया गया था। आइए अब जानते हैं अरब कॉन्क्वेस्ट के क्या इम्पैक्ट्स हुए। सबसे पहला इम्पैक्ट तो ये हुआ कि सिंध का एनेक्सेशन से india में इस्लाम को एंट्री मिल गई और क्योंकि अरब्स क्रूअल नहीं थे इसीलिए लोगों का इस्लाम की तरफ रुख भी बदल गया। कॉन्क्वेस्ट के बाद हिंदूज पर कोई एडिशनल टैक्स इम्पोज नहीं किया गया, जिसकी वजह से नेटिव हिंदूज ने भी अरब्स को ओपन आर्म से वेलकम किया। Third impact conquest of Sindh का ये हुआ कि सिंध रीजन दूसरे इस्लामिक रीजन्स के साथ कम्युनिकेशन के लिए ओपन हो गया और इससे डायरेक्ट ट्रेड और बिजनेस रिलेशंस बन सके दूसरी इस्लामिक कंट्रीज़ के साथ। इससे पहले सिंध एक ट्राइबल रीजन था, लेकिन Arab Invasion के बाद सिंध भी इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो गया।
अरब्स ने ब्राह्मण्स के रिच रिचुअल्स, एस्ट्रोलॉजी, मेडिसिन, अर्थशास्त्र, संस्कृत, इन सभी चीज़ों को अडॉप्ट किया और इसे यूरोप में प्रोपेगेट किया। आइए अब जानते हैं मोहम्मद बिन कासिम का एंड कैसे हुआ। खलीफ वालिद को सक्सीड किया था खलीफ सुलेमान ने, जो कि एनिमी थे अल हजज के, जो कि गवर्नर ऑफ इराक था। Muhammad bin Qasim son in law था अल हजज का, और इसी वजह से खलीफ सुलेमान ने मोहम्मद बिन कासिम को डिसमिस कर दिया और उसको मेसोपोटामिया भेज दिया एज अ प्रिजनर, जहां मोहम्मद बिन कासिम को टॉर्चर किया गया टू डेथ। और इस तरीके से मोहम्मद बिन कासिम का अंत हो गया 20 साल की उम्र में। तो दोस्तों, ये थी हमारी coverage regarding Arab invasion in India. अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम जानेंगे टर्किश इन्वेजन इन इंडिया। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.